जय श्री राम। सृष्टि के प्रारंभिक काल में भगवान विष्णु की आज्ञा से ब्रह्मा जी ने जीवों की उत्पत्ति करी। खास तौर पर जब उन्होंने मनुष्य योनि की रचना करी तो वो ज़्यादा अपनी इस सर्जना से संतुष्ट नहीं थे। उन्हें लगता था कि कुछ कमी रह गई, जिसके कारण चारों ओर मौन छाया रहा। तो विष्णु जी से अनुमति लेकर ब्रह्मा ने अपने कमंडल से कुछ जल छिड़का था और उस जल की जब बूंदें नीचे पृथ्वी पर गिरी तो उसमें कंपन होने लगा पृथ्वी पर। तो क्या हुआ, वृक्षों के बीच में, एक घने जंगल में वृक्षों के बीच में एक अद्भुत शक्ति का प्रकाट्य हुआ। ये जो प्रकाट्य था एक बहुत ही चार हाथों चतुर्भुजी सुंदर स्त्री का था, जिसके एक हाथ में वीणा थी, दूसरे हाथ में मुद्रा की स्थिति में वो था और बाकी के दोनों हाथों में एक पुस्तक थी और एक माला थी। तो ब्रह्मा जी ने देवी से वीणा बजाने का अनुरोध किया। जैसे ही देवी ने वीणा का मधुर नाद किया तो संसार के समस्त जीव जंतुओं को एक वाणी प्राप्त हो गई। जलधारा में कोलाहल मच गया, पवन चलने लगी, सरसराहट की आवाज आने लगी हवाओं से। तब ब्रह्मा जी ने उस देवी को वाणी की देवी यानी कि saraswati कहा। saraswati जी को बागीश्वरी, भगवती, शारदा, वीणावादिनी, वाग्देवी भी कहते हैं। बहुत सारे नाम हैं। ये खासतौर पर विद्या और बुद्धि की प्रदाता है और संगीत की उत्पत्ति के करने के कारण ये संगीत की देवी भी मानी जाती हैं। basant panchami के दिन इनके जन्मोत्सव के रूप में इस चीज को मनाया जाता है। ऋग्वेद में इनको परम चेतना कहा गया है। saraswati के रूप में ये हमारी बुद्धि, मनोवृत्तियां इसकी संरक्षिका हैं, इनको सजो कर रखती हैं। हमें जो आचार और आ, आ, या जो भी मेधा आती है उसका आधार ये भगवती saraswati है। इनकी समृद्धि और स्वरूप का जो वैभव है वो अद्भुत है, उसका वर्णन नहीं है। और पुराणों के अनुसार श्री कृष्ण ने saraswati से खुश होकर उन्हें वरदान दिया था कि basant panchami के दिन तुम्हारी भी आराधना की जाएगी और यूं भारत के कई हिस्सों में basant panchami के दिन विद्या की देवी saraswati की भी पूजा होने लगी, जो कि आज तक जारी है।
पतंगबाजी कुछ लोग करते हैं, पर पतंगबाजी का वसंत से कोई सीधा संबंध हमें नहीं लगता है। आ, लेकिन पतंग उड़ाने का रिवाज हजारों साल से चलता आ रहा है, जो पहले चाइना से शुरू हुआ, चीन से, और फिर कोरिया और जापान के रास्ते से होता हुआ ये भारत पहुंचा। पहले तो ये सब भारत में ही मिले हुए थे और एक बहुत बड़ा देश, एक बहुत बड़ा प्रांत हुआ करता था ये। उसके बाद तो ये विभाजन हुए, अलग-अलग देश बन गए। तो ये उस रास्ते से ये पतंग जो हजारों वर्षों से चलती आई है, वो फिर धीरे-धीरे आज तक जारी है। तो ये basant panchami की कथा थी और माँ saraswati की उत्पत्ति कैसे हुई उस चीज़ के बारे में वर्णन था। जय श्री राम।